Bhagalpur के बहुचर्चित सृजन घोटाले मामले में सीबीआई ने बड़ी कार्रवाई की है। टीम ने तीन महिला आरोपियों अर्पणा वर्मा, राजरानी वर्मा और साहिबगंज निवासी जसीमा खातून को मंगलवार सुबह गिरफ्तार कर लिया और भागलपुर कोर्ट में पेश किया। इन पर आरोप है कि इन्होंने बैंक कर्मियों और सृजन महिला विकास सहयोग समिति लिमिटेड सबौर के अध्यक्ष सचिव से मिलीभगत कर सरकारी खाते से जालसाजी और षड्यंत्र कर सृजन के विभिन्न बैंक खातों में पैसा ट्रांसफर कर गबन किया है। इन सब के खिलाफ 16 फरवरी को गैर जमानती वारंट जारी किया गया था। अर्पणा और राजरानी की गिरफ्तारी सबौर स्थित उनके घर से हुई है, जबकि जसीमा खातून की साहेबगंज से गिरफ्तारी हुई है। तीनों सृजन महिला विकास समिति लिमिटेड सबौर की प्रबंध कारिणी सदस्य थी। जानकारी के अनुसार तीनों महिला आरोपियों के संबंध घोटाले की मास्टरमाइंड मनोरमा देवी से भी था। तीनों के घर पर सीबीआई ने अगस्त में भी दस्तक दी थी, हालांकि तब तीनों फरार हो गई थी। सृजन घोटाले में सीबीआई ने आरसी सिक्स ए से जुड़ा मामला 2018 में दर्ज किया था। इसके बाद कोर्ट ने 11 फरवरी 2021 को संज्ञान लिया। अलग-अलग सुनवाई के दौरान कई आरोपियों के खिलाफ सम्मन और जमानती वारंट जारी किए गए, लेकिन कोई आरोपी हाजिर नहीं हुआ। इसके बाद कोर्ट ने इनके खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी किया था। सृजन घोटाले में दिल्ली और पटना सीबीआई ने पहले से करीब दो दर्जन प्राथमिकी दर्ज कर रखी है, जिसमें जांच चल रही है। कई अभियुक्तों को गिरफ्तार भी किया गया है। इस मामले में ईडी भी जांच कर रही है। भागलपुर के मुंदीचक मोहल्ले में अमेजन के डिलीवरी बॉय अमित कुमार के साथ डिलीवरी देने के दौरान घर वालों के द्वारा मारपीट की घटना को अंजाम दिया गया। पीड़ित युवक का कहना है कि अंजलि कुमारी के नाम से एक पार्सल आया हुआ था, जिसे जब वो देने के लिए उसके घर पहुंचा तब उसके पति के द्वारा पहले तो गाली गलौज की गई और उसके बाद उसके साथ मारपीट की गई। घटना के बाद युवक ने तिलका मांझी थाने में आवेदन दिया है और पुलिस से गुहार लगाई है आरोपियों के खिलाफ कार्रवाई की जाए, जिससे डिलीवरी बॉय के रूप में भागलपुर में काम करने वाले हजारों लोगों की स्वाभिमान की रक्षा की जा सके। घटना के बाद तिलका मांझी पुलिस घटना स्थल पर पहुंचकर छानबीन में जुट गई। वहीं कई पार्सल बॉय घटना के बाद इकट्ठा हो गए और पुलिस से आरोपी के खिलाफ सख्त कार्रवाई की मांग कर रहे थे। इन लोगों का कहना था कि अक्सर इन लोगों के साथ इस तरह की घटनाएं होती रहती हैं, अगर कार्रवाई नहीं होगी तो आगे भी इस तरह की घटना सामने आ सकती है। हम आपको बता दें, कुछ दिन पूर्व ही जोमेटो के डिलीवरी बॉय के साथ भी मारपीट की घटना हुई थी।
गाली गलौज भी करने लगा ये फिर। तो पैकेट फिर बोले सर नहीं लेना है तो बोल दिए पैकेट दे दीजिए। हम इसको पैकेट भी दे दिए, मांगा तो हम पैकेट भी दे दिए, लेकिन गाली गलौज कर ही रहा था। फिर बोले सर नहीं लेना है तो पैकेट दे दीजिए, गाली गलौज क्यों करते हैं? तो पैकेट भी इन्होंने फेंक करके हमको दिया। इसी में बोले सर इस तरह क्यों बोलते हैं? गाड़ी पे हम बैठे थे, गाड़ी पे आके धक्का भी मारा इन्होंने। इसका फुटेज लगा हुआ ये इसमें देख भी सकते हैं।
मारपीट भी किया है।
हाँ, मारपीट भी किया इन्होंने, ये कान में मारा है हमको, पीछे से आकर के पीठ पे भी मारा है, दो चार लोग को भी बुलाया अंदर से और बोल रहा था इसको पैक करो अंदर, ये भी बोल रहा था ये।
कहाँ कहाँ मारा वो?
क्या नाम हुआ आपका और किसका सामान लेकर आए?
मेरा मेरा नाम अमित कुमार है, हम अमेजन में काम करते हैं, अंजलि कुमारी के नाम से पार्सल है और उनके हस्बैंड जी आए थे पार्सल रिसीव करने।
एफ I R किए?
क्या बोले?
केस किए?
हाँ, एफ I R दिए हैं, तिलका मांझी थाना में दिए हैं एफ I R.
आवेदन दिए?
क्या चाहते क्या है?
चाहते हैं सर जी कि हम लोग के साथ भविष्य में ऐसा नहीं हो, कोई सर लोग निदान निकाले, ठीक है ना, इसके ऊपर कुछ ना कुछ कार्रवाई की जाए।
एक तरफ बिहार के मुख्यमंत्री नशा मुक्त बिहार बनाए जाने को लेकर लगातार कवायद कर रहे हैं, वहीं दूसरी ओर शराबी मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और उनकी सरकार के मंसूबे को पलीता लगाते नजर आ रहे हैं। यह तस्वीर भागलपुर के ललमटिया थाना से महज कुछ कदम दूरी का है, जहां शराब के नशे में धुत एक शराबी सड़क के किनारे घंटों बेसुध पड़ा रहता है। इस दौरान उस रास्ते से ललमटिया थाना पुलिस की गश्ती गाड़ी और पुलिस के जवान भी आते जाते दिखाई देते हैं, लेकिन पुलिस प्रशासन या स्थानीय लोग के द्वारा सड़क किनारे बेसुध पड़े शराबी की सुध लेने की जहमत नहीं उठाई जाती। एक बार देख लीजिए बिहार के डीजीपी महोदय, आपकी पुलिस जिसे आपने जनता की सेवा में चौबीसों घंटे तत्पर रहने और शराबियों की नकेल कसने का जिम्मा दिया है, भागलपुर पुलिस उसमें फिसड्डी साबित हो रही है। सरकारी उदासीनता और जनप्रतिनिधियों के उपेक्षा के कारण लोग एनएच अस्सी पर मौत का सफर कर रहे हैं। इकतालीस साल पहले इसे स्टेट हाईवे की जगह एनएच का दर्जा मिला, मगर इसका लाभ यहां के लोगों को नहीं मिल रहा है। रोड मरम्मती के नाम पर लूट मची है, साल दर साल गुजरता जा रहा है, करोड़ों रुपए खर्च हो रहे हैं, जिसके बाद भी लोगों की सुगम यातायात का सपना साकार नहीं हो रहा है। भागलपुर को झारखंड और बंगाल से जोड़ने वाली एनएच अस्सी पर हिचकोले खाते गाड़ियां गुजरती हैं। सड़क पहले से खराब था, बाढ़ के पानी ने इसे पूरी तरह ध्वस्त कर दिया। जगह जगह गड्ढा बन चुका है, बाहर निकला पत्थर वाहन चालकों के लिए सिरदर्द बना हुआ है। रात के अंधेरे और कुहासे में गड्ढे का पता नहीं चल पाता, लिहाजा मालवाहक वाहन के पलटने का खतरा बना है। रोड बनता कम है और टूटता ज्यादा है। जीरो माइल से कहलगांव की दूरी महज 30 किलोमीटर है, लेकिन वाहन चालकों को चार घंटे का वक्त लग जाता है। ट्रक ड्राइवर कहते हैं कि पहले दो दिन में बंगाल पहुंचते थे, अब चार दिन का समय लगता है।
बीमारी भए रोड खराब छै। पूरा हालत खराब रोड डैमेज छै पूरा।
कितना दिक्कत होइ छै?
पूरा दिक्कत जाय मे परेशानी पूरा होइ छै।
गर्दा मौसम एकदम पूरा भरि जाइ छै बीमार पड़ि जाइ छै।
सुल्तानगंज थाना क्षेत्र में एक बार फिर बाइक चोर सक्रिय होते नजर आ रहे हैं। सोमवार को थाना के समीप खड़ी मोटरसाइकिल की चोरी करते सीसीटीवी कैमरे में चोरों की करतूत कैद हो गई। पीड़ित ग्राम रक्षा दल सह पुलिस मित्र के जिला अध्यक्ष पिंटू कुमार ने अपनी गाड़ी थाना के बाहर खड़ी कर कुछ मिनटों के लिए थाना गए थे। उसी दौरान चोरों की नजर बाइक पर पड़ी और मोटरसाइकिल का लॉक तोड़कर बाइक लेकर रफू चक्कर हो गए। सुल्तानगंज में लगातार चोरों का आतंक बढ़ता जा रहा है और चोर पुलिस से भी खौफ नहीं खा रहे हैं और थाने के सामने से ही गाड़ी की चोरी कर रफू चक्कर हो जा रहे हैं। वहीं पुलिस हाथ पर हाथ धरे बैठी हुई है। चोरी की घटना के बाद पुलिस अब सीसीटीवी फुटेज में कैद हुए चोरों की पहचान करने में जुटी हुई है। अब देखने वाली बात यह है कि चोरों की इस चुनौती को पुलिस किस तरह से लेती है और कितनी जल्दी चोर को पकड़ पाती है। Bhagalpur रेलवे के संयुक्त क्रू बुकिंग लॉबी के पास रेलवे लोको पायलट के द्वारा विभागीय अधिकारियों के खिलाफ विरोध प्रदर्शन किया गया। इन लोगों की मांग है कि लोको पायलटों के द्वारा लगातार बेहतर काम किया जाता है, लेकिन अधिकारियों के द्वारा बेवजह इनका ट्रांसफर कर दिया जा रहा है। इन लोगों की मांग है कि आशीष कुमार नाम के एक लोको पायलट के द्वारा लगातार 25-25 घंटे की ड्यूटी की जाती है, लेकिन फिर भी उसका ट्रांसफर Bhagalpur से साहेबगंज मालदा डिवीजन में बैठे अधिकारियों द्वारा कर दिया गया है, जिसकी वापसी को लेकर कर्मचारी प्रदर्शन कर रहे हैं। इन लोगों का कहना है कि अगर जल्द ट्रांसफर वापस नहीं लिया जाता तो ये लोग आंदोलन करेंगे।
हम लोग रनिंग स्टाफ Bhagalpur लॉबी में कार्यरत हैं। हमारे एक साथी आशीष कुमार का, जबकि उन्होंने एक दिन में 25 घंटे तक ड्यूटी किया, इसके बावजूद उनका स्थानांतरण यहाँ से साहेबगंज कर दिया गया। प्रशासनिक मान प्रशासनिक आदेश देकर हमारे डीएमई साहब, मालदह डीएमई पावर साहब के द्वारा, जिसका विरोध करने के लिए हम लोग यहाँ आए हैं, ताकि उनका ये गलत तरीके से दिया गया आदेश वापस लेने का वो पुनर्विचार करें कि ये गलत हुआ है।
सीटीएस रोड नाथनगर स्थित पंचमुखी बजरंगबली मंदिर परिसर में श्रम प्रवर्तन अधिकारी नाथनगर अश्वनी राज एवं अन्य कर्मियों की मौजूदगी में श्रमिक कार्ड को लेकर कैंप लगाया गया। इस कैंप में करीब 300 असंगठित क्षेत्र के श्रमिकों ने उपस्थित होकर अपने कार्ड बनवाए। श्रम प्रवर्तन अधिकारी नाथनगर अश्वनी राज ने बताया कि इन श्रमिकों को काफी फायदा पहुंचेगा। उनका दो लाख रुपए का बीमा होगा, जो किसी दुर्घटना के दौरान मृत्यु या पूर्ण विकलांगता की स्थिति में उन्हें मिलेगा। उन्होंने बताया कि 16 से उनसठ वर्ष के सभी महिला व पुरुष श्रमिक निःशुल्क रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। इस कार्ड के लिए श्रमिकों का आधार कार्ड और बैंक खाता होना चाहिए। इस मौके पर CSC district manager Mohammad Tabrez, CSC block coordinator Abhay Sharma, CSC VLE Vikas Kumar, Deepmala Kumari, Sunil Kumar उपस्थित थे।
अनुसूचित जाति जनजाति संघ के संयोजक अजय कुमार आलोक ने अंबेडकर भवन में एक प्रेस वार्ता आयोजित करते हुए कहा कि जिला उद्योग केंद्र भागलपुर के महाप्रबंधक रामशरण राम से महाप्रबंधक का पद छीन लेना, वो भी बिना कारण बताए, राज्य सरकार के दलित विरोधी नीति का द्योतक है। रामशरण राम ने 2019 से लेकर अब तक अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति उद्यमी योजना को भागलपुर ज़िले में शत प्रतिशत क्रियान्वित किया है, जो बिहार में अग्रणी है। उन पर कोई भी भ्रष्टाचार का आरोप नहीं है, फिर भी बिना कोई कारण बताए महाप्रबंधक पद से हटा दिया गया। अजय रविदास ने कहा कि उद्योग मंत्री सैयद शाहनवाज हुसैन जी का महाप्रबंधक को हटाने का निर्णय उनका एससी एसटी हितैषी नेता की छवि को धूमिल कर रहा है। उनसे अतिशीघ्र निर्णय वापस लेने की मांग करते हैं। मौके पर राजू कुमार चौधरी, पंकज कुमार, अभिमन्यु कुमार, रवि आर्यन सहित अन्य उद्यमी मौजूद थे।